नमस्कार मित्रों, कनाद अकेडमी में आपका हर्दिक स्वागत हैं, पिछली कक्षा में हमने डियाई की एक फिगर की प्रैक्टिस की थी, आज हम दूसरी फिगर पे चर्चा कर रहे हैं, इस चर्चा की प्रसंग में हमने विचार किया अक्की योजीसी नेट के जो प्रिवि कोशन को जल्दी अंडरस्टेंड कर सकें, और अंडरस्टेंड करने के बाद जल्दी से जल्दी उसका अंसर पता लगा सकें, उन सब चीजों के हम प्रैक्टिस आज करेंगे, तो किसी भी कोशन को करने से लिए आपको डियाई की, दो चीज़े आपके लिए आवशक हैं, पहले भी हमने चर्चा की थी, एक तो D.I.E. के figure को, या question को understand करना, कि figure में जो data आपके दिये हुए हैं, वे data क्या कह रही हैं, या question आपका क्या पूछना चाह रहा हैं, सबसे पहला part तो आपका ये है, दूसरा, यदि आपने question understand कर लिया है, question understand करने के बाद में, उन numbers का, उन data के माध्यम से, आप जल्दी से जल्दी answers कैसे निकाल सकते हैं, ये आपका part होता है, तो जैसे-जैसे हम question करेंगे, उन questions में जो-जो चीजे आपको ध्यान रखनी आवशक हैं, उनको मैं सासत बताता रहूँगा, आप उसको अलग से note कर लिजीगा, जो भी सिध्धान ताएंगे, और जिस तरह से मापको बतारा, आप उसी तरह से practice करेंगे, तो डियाए की जो आपके questions है, आपको कठी नवश्य नहीं लगेंगे, वो आपको काफी सरल लगेंगे, तो figure आप देखीगा, figure में आपको अलग अलग ये दिया, संग्ठन में कुल करमचारियों की संख्यापकी 4600 दी हुई है, उसमें अलग अलग आपके विभाग है, IT विभाग है आपका, विपनन है, क्रे है, HR है, लेखा है, उत्पादन है, अलग अलग विभाग है, तो उन विभागों में कुल अगर करमचारी देखे, तो कुल करमचारी आपके कितने है, 4600 हैं आपके, लेकिन उस 4600 में से अलग लग विभाग का जो प्रतीशत है, वो प्रतीशत आपका यहाँ पे दिया है, ये जैसे IT विभाग में 26% है, विपननन में 22 है, इसी तरह से अ करमचारी का लिंग अनुपाद, रेशो दिया आपका, कि अलग लग विभाग में जो यहाँ पर टोटल आपके करमचारी का प्रतीशत दिया हुआ था, उसमें कितना पूरुष है, आपका कितना भाग पूरुष है, और कितनी महिलाएं हैं, वो आपका दिया, जैसे IT विभ आप इनके questions को ना करने से पहले, simple अगर figure को आप understand करते हैं, तो figure से आपको क्या-क्या पता लगता है, कि कुल करमचारी आपके 400 हैं, उसमें से IT विभाग का आपका 26% है, अगर कोई ये पूछता है आप से, कि IT विभाग में कुल करमचारी के संख्या कितनी हैं, तो आपको 4 4600 का 26% आपको निकालना पड़ेगा, तो आपको तरीक आपको बताया था कैसे हैं, देखिएगा, जैसे अगर traditionally आप निकालते हो, traditionally का भी प्रहे क्या आपका, कि आपको 4600 हो गया, उस 4600 का आपको 26% तो 26 divided by 100 करेंगे, आपको ये स्पष्ट है, कि जो आपकी 00 है, वो 00 नीच से नीचे कट जाएगी, तो आपको 46 बचा, इसी 4600 को आप इधर से भी अपलाई कर सकते हैं, कि 4600 आपका 100% है, यदि इसका 10% निकालेंगे, तो 460 होगा, यदि इसका 1% निकालेंगे, तो 46 होगा, तो आपने ऊपर नीचे लिखके इनको काटा, उस काटने के बाद को क्या आप राप्त हुआ, कि आपको 1% 46 है, तो इसको आप पहले से माइडिम रखें, कि जो भी आपका नंबर है यहाँ पे, वो नंबर 100% है, उसमें से 10 हटा देंगे, तो 10% हो जाएगा, 10 और हटा देंगे आपका, तो 1% हो जाएगा, तो जब आपको 26% निकालना है, तो इसको आप इस तरह से निकाल सकते हैं, कि पहले आप इसका 20% निकाले, तो जैसे 46 था आपका, 460, यह आपका 10% था, और इसका डबल कर देंगे कितना हो जाएगा, 920, यह आपका 20% हो गया, उसके पर शायत आप निकाले 6%, क्योंकि अगर 26 को आप सीधा निकालते हो, तो तब भी हैं, लेकिन आप पैन का यूज कम करें, और जल्दी से कैलकुलेशन कर सकें, उसके लिए मापको यह तोड़-तोड़ के मेथड बता रहा हूं, आपको अगर वही अनुकूल लगता है, कि 46 को आप नीचे 26 रखके multiply करना चाहते हैं, तो वह भी कर सकते हैं, उसमें कोई दिक् 60 है, इसका 20% पतार डवल हो जाएगा, 46 का डवल होता है 92, तो 20% कितना हो गया आपका, 920 हो गया, अब आपका बचा 6%, आपको पता है कि एक प्रतिशत कितना आपको 46 है, वह 6% निकाना है तो इसको आप multiply कर सकते हैं, पिछली वीडियो में हमने multiplication के methods देखे थे, आप क्या कर करेंगे, पहले 6 को आप 4 से multiply करेंगे, 6, 24, 24, फिर 6 को फिर आप 6 से multiply करेंगे, 240 और 36, 276, तो 920 में आप 276 add करेंगे, और add करने के लिए आप चाहो तो लिख सकते हैं, नहीं तो क्या कर सकते हैं, कि 920 में आपने पहले 200 add कर दिये, 1120, 1120 में 17 add कि 1190, और फिर 6 add कि 1196, तो ल ये एक तरीका जो मैं apply करता हूँ, किसी का percentage निकालने के लिए, mentally इसको करता हूँ, आपको लिखने के आवशिकता नहीं होती है, तो वो आप apply कर सकते हैं, यदि आपको ये अनुकूल नहीं लगता है, तो जो तरीका आपको अच्छा लगता उससे कर सकते हैं, बाकि जो जो मैं को अनुकूल लगेगा, मूँ आपको साथ साथ वो बदाता रहूँगा, अब question देखीगा पहला आपका, जो question है, कि लेखा विभाग में महिलाओं की कुल संख्या कितनी हैं, अब आप देखीगा, ऊपर आपके क्या है, 4600 है, लेखा विभाग में total percentage कितना आपका 8 परत आपके लेखा विभाग में तीन भाग पूरुष हैं और दो भाग आपकी महिलाओं, अब traditionally जो पारमपरिक तरीका है, उस पारमपरिक तरीके में क्या होगा, वो अभी आप सुन लीजेगा, फिर जिस तरह से आपको करना है, वो करने वाला पार्ट भी में आपको उन कुल करमचारिय में आपके पूरुष और इस्त्री दोनों होंगे, वे आपके कुल करमचारिय आ जाएंगे, जैसा multiply करना चाहो तो आपको कर सकते हैं, कि 40, जैसे आपका 4600 का 1% कितना 46 है, इस 46 को आप 8 से multiply करेंगे, तो वही तरीका apply करेंगे, 8 को पहले 4 से multiply किया, 320, फ पार्ट आ गया, तो ये 368 है क्या है आपके, लेखा विभाग में कुल करमचारी आ गए, अब उसमें हमने दिया हुए कि उसमें जो पूरुष है, वो तीन भाग है, जो महिलाएं है, एक भाग है, तो इस रेशो का भी प्राय आप समझेगा, रेशो में जो आपके ये तीन और एक लिखे हुए है, इसका कभी या भी प्राय नहीं होता कि तीन पुरुष है और एक महिलाएं है, ये संख्या जो दी हुई है, संख्या एक रेशो को बताने के लिए दी हुई है, जैसे मांले जीए, एक वेक्ति है, जो दूद का काम करता है, और उस दूद में क्या कर कि बेटा कि जब दूद आपका जितना भी होगा, उस दूद में अगर दो भाग दूद होता है, तो उसमें एक भाग पानी मिला देना, अब इसना कहके चले गए वे, अब बेटे इनको आप क्या समझेगा इस बात से, क्या वो यह सोचेगा कि दो किलो दूद लेना है, उसमे कि जितना दूद होगा, उस दूद को आपको दो और एक किलो पातने बाटना है, इसका भी प्राय क्या है, कि यदि आपके पास तीन किलो मिक्सचर है, उस तीन किलो मिक्सचर में दो किलो आपका दूद होगा, उस तीन किलो में एक किलो आपका पानी होगा, यदि मान लेज तोटल जो दूद उसने निकाला वो 6 किलो आ गया, तो 6 किलो को क्या करेंगे, वो इस 6 किलो को इसी 2 और 1 के अनुपात में ही बाटेंगे, कैसे बाटेंगे, कि जैसे आपने यह सिंपल बनाया, कि दोनों को एड करना है, जो आपका अनुपात यहां पर दिया हुआ है, तो अब टोटल जो मिक्स्चर बना आपका, वो 3 नहोंगे 6 था, तो आपको क्या कर देना, जितना भी आपका टोटल मिक्स्चर बनता है, उसको आपको यहां पर मल्टिप्लाई कर देना है, मल्टिप्लाई करेंगे तो क्या जेगा, 3, 2, 6, यहां भी मल्टिप्लाई कर देंगे चार और दो छह हो गया उस छह में से चार भाग दूद का है और उस छह में से दो भाग आपका क्या है पानी है अब आप देखिएगा कि यह चार और दो ये भी एक अनुपात है इसको भी अन्ततो गत्वा अगर आप शोट से शोट नंबर में divide करना चाहते हैं तो इसको काटेंगे तो 2, 2, 4, 2, 1, 2 और आप देखेंगे 2 और 1 कहीं अनुपात रहा हैं तो अनुपात तो मतलब है कि कितना भी आप mixture लो कितना भी आप matter बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ लेकिन अन्ततो गत्वा उसके अंदर जो आपका रेशु रहना चीए वो रेशे क्या होगा आपका 2 अनुपात एग, ये तो रेशु का भी प्राय हुआ अब यहाँ पे जो apply करेंगे रेशु का आपको apply कैसे करेंगे आपको वो देख लीजिए कि जब आपका यहाँ पे नो ने कहा अकी तीन अनुपात, तीन भाग जो है वो पुरुष का है, एक भाग महिला का है तो यहाँ पे जो आपके वो आठ परतिशत निकाले थे हमने 320 और 48, 368 आपका जो आया था इस 368 में आप क्या करेंगे, कि 4 भाग में से 3 भाग आपके पुरुष है, 4 भाग में से 1 भाग आपके महिला है और उसको आप क्या करोगे, और 368 को ही इसी डिवीजन के इसी रेशो के नुसार बातोगे तो multiply 368 करेंगे, यहां भी multiply 368 करेंगे, फिसको 4 से काटेंगे तो यह जो part आपका है, यदि पी answer इसे ठीक आएगा, answer गलत नहीं आएगा लेकिन इसमें आपकी calculation काफी बड़ी हो रही है, यह तो फिर भी चलो कोई calculation fast कर सकता कहेगा कि फिर भी थोड़ा अंतर नहीं आए, लेकिन आप आगे आगे जैसे देखेंगे, आपको देखेंगे questions बहुत सारे हैं ऐसे, यदि आप उनको पारंपरिक तरीके से करते हैं, तो आपको काफी अधिक समय लगने वाला है और आपका समय काफी important होता paper के अंदर, आपको पता है कि सीमित समय मापको paper करना है तो उस दृष्टी के लिए आपको क्या करना है, आपको जो method मैं बता रहा हूँ, उस method का आपको use करना है कैसा है, कि आप इसको देखिए, जब उन्होंने का कि लेखा विभाग में कुल जो 100% करम चारी थे, उनमें से 8% लेखा विभाग के हैं तोटल जो 100% कितने हैं, तो 46, 100, उसमें से 8% कितना लेखा विभाग का है अब इस लेखा विभाग में पूरुष और महिलाओं का जो रेशो है, वो है 3 अनुपात 1 इसका भी प्राय क्या हुआ, कि 4 में से 3 आपके महिलाएं हैं, और 4 में से 1 आपके महिलाएं आपने काटा तो 4 दूनी 8, 2 तिया 6 ये आगए आपके, और 4 दूनी 8, 2 ये आगए अर्थात 8 प्रतीशत जो टोटल लेखा विभाग के अंदर करमचारी थे, उन में से 6 प्रतीशत जो हैं आपके, वे आपके पूरुष हैं और जो 2 प्रतीशत हैं आपके, वे आपकी महिलाएं ये मैं ऐसे भी कह सकता हूँ इसको, कि टोटल जो आपके 4600 करमचारी हैं, उन करमचारियों में 2 प्रतीशत आपके लेखा विभाग की महिलाएं हैं और उनमें से 6 प्रतिशत आपके लेखा विभाग के पुरुष हैं अगर लेखा विभाग के उन पुरुष और महिलाओं को एड़ कर देते हैं तो लेखा विभाग के अंदर कुल करमचारी कितने बनते हैं आपके 8 प्रतिशत तो मैंने क्या किया इसके अंदर कि जो अलग अलग डिपार्टमेंट के अंदर आपके प्रतिशत दिये हुए थे करमचारियों को उन्हीं को मैंने पुरुष और महिला के अनुपात में डिवाइड कर दिये तो ये आपके 6 प्रतिशत आपके पुरुष और 2 प्रतिशत महिला है इसको फोकस कीजिएगा इसी मैथड का आपको बहुत सारी कोश्चन उप्योग होगा तो अंडरस्टेंडिंग करने के लिए मैं थोड़ा धीरे-धीरे से बता रहा हूँ फिर मैं इसको रिवाइज कर देता हूँ और फोकस कीजिएगा यहां जो 8 प्रतिशत आपके दिये हूँ लेखावी भाग में इसमें आपका क्या है यह कुल करमचारी है आपके लेखावी भाग के इसमें पूरुष और महिलाओं दोनों include है लेकिन मैं अलग नहीं पता इसमें कि कितने भाग पूरुष हैं आपके इतने भाग महिला है तो लेकिन टोटल आपके आठ है लेकिन साथ में एक डेट आपको दिया हुआ कि जो लेखावी भाग के अंदर पूरुष और महिलाओं का अनुपात है तीन अनुपात एक है तो जो आठ प्रतिशत था इस आठ प्रतिशत को ही हम तीन और एक के पूरुष बनेंगे और दो प्रतिशत आपकी महिला और इनको आप एड कर देंगे च्छेर दो आठ तो टोटल आपके लेखा विभाग के कुल करमचारी आ जाएगे अब आप कोशन क्या था आपका कि लेखा विभाग में महिलाओं की कुल संक्षा कितनी है अब आपको इस 600 का 1% कितना है 46 और 2% कितना होगा तो 46 को और 2 से multiply कर देंगे और आपको कितना आजएगा 92 यह आपका answer आपको देखो अब इसमें calculation आपकी काफी कम हो गई आपके दोतीनी step रहे पहला step क्या हुआ कि तरुंत आपको लेखा विभाग के जो कुल करमचारी है उन कुल करमचार को आपको इसी पूरुष और महिलाओं की ratio में divide कर देना है यह आपके 6% बनेंगे यह 2% बनेंगे तो direct जब आपसे पूछा की लेखा विभाग की महिलाओं कितनी है आपकी तो आपको 4600 का 2% निकाल देना है यदि पूछे पूरुष कितना है तो 6% निकाल देना है तो इसी भागों को मिलाकर उनमें कार्यरत कर्मचारियों की कुल संख्या कितनी है IT और HR भाग देखे उसमर करके दिखाते हैं तो IT विभाग में आपके कितने परसेंट है आपके 26 परसेंट है और HR विभाग में कितने हैं आपके 11 परसेंट है तो एक तो यह तरीका कर सकता कोई वेक्ति कि पहले आप 26 परसेंट निकालो उसका इसको 46 परसेंट का फिर आप 11 परसेंट निकालो फिर बाद में एड करो वो तरीका आपका बड़ा होगा आपको क्या करना है सबसे पहले ही 26 और 11 को एड करना है और एड करके लिखना आपको और कि दोनों विभागों के मिलाकर जो कुल परसेंटेज बनता है इनका वो बनता आपको 37 परसेंट अब 46 अंडर का आपको 37 परसेंट निकालना है तो मेरे तरीकी एक निसार तो वही करेंगे पहले 30 परसेंट निकालेंगे बाद में 7 परसेंट निकालेंगे तो 30 परसेंट निकालने का आपको पता है कि 46 आपका 1 परसेंट है तो 46 का ट्रिपल कर देंगे त तो 120 और 18 आपके 1380 जो है आपका 30% हो गया उसके बाद हम 7% निकालेंगे तो 7 को भी आपको पता है कि 7 को 46 से मल्टिप्लेंगा नहीं तरीका क्या है साथ को पहले 4 से करो 280 उसाचीक 42 तो 280 और 42 कितना हो गया आपका 322 तो 322 को इसमें एड कर देना है और आप करेंगे तो आपक यह एंसर दिया हुए इसलों कुछ ज्यादा टेक्निक नहीं थी सिंपल कैलकुलेशन का यह पार्ट था वह सापको यह करना था कि जो टोटल आपके करमचारी पूछे IT और HR भाग के तो उनको आपको पहले एड कर देना कि 26 को आपको और प्लस 11 37 परसेंट होगे और जो टोटल आपके करमचारी की संख्यादी हुए थी 4600 कि 4600 कुल करमचारी है तो 4600 का 37 परसेंट आपको निकालना है तो यह तरीक आपका हुआ जो टेडिशनली करना चाहते ह उसका सीधा सीधा पार्ट यही होता है जो मैंने लिखा कि 4600 multiply में 37 by 100 आप करेंगे जीरो से जीरो दोनों कट जाएंगी और अंततों गत्त आपको क्या करना पड़ेगा 46 को 37 से multiply करना है और multiply ही किया था मैं यहाँ पर भी बस आपने लिखा नहीं था यह तो जैसे जैसे आप की understanding भड़ती जाएगी तो आपको लिखने वाला जो पार्ट है वो कम हो जाएगा और direct answer करने के लिए निकालने के लिए जो प्रक्रिया आवश्यक है बस उतना ही आप करेंगे तो आपके लिए आवश्यक क्या था कि 47 को 37 से multiply करें और multiply करने के बाद आपका जो आता है वह आ आपका answer हो गया यह आपका question हो गया अगला question देखिएगा कि सभी विभागों को मिलाकर उनमें कारियरत पूरुषों की कुल संख्या और महिलाओं के संख्या का अनुपात क्या है अभी देखिए question अब question के साब से क्या है आपका कि यह आपके कर्वचारियों का अलग अलग विभागों में जो कारियरत पूरुष है उन पूरुषों को निकालना है अलग विभागों में कारियरत जो महिलाओं को निकालना है फिर उन जितने भी पूरुष आएंगे उन पूरुषों को जो महिलाओं आएंगी महिलाओं को उनको आपस में ratio बनाना है तो ratio बनके जो कपा इंसर आएगा वो अंसर निकाला अगर ऑं पारमपरिक तरीक्षे से देखें तो पारमपरिके जो क्या होगा की पहले आप क्या करोंकी 4600 का आप 26 परसेंट निकालोगे उससे आपके विपणने विभाग के करमचारी आएंगे उन करमचारीयों को आप फिर पुरुष और महिलाओं में डिवाइड करोगे ऐसे अलग-अलग विभाग में पुरुष निकालेंगे, महिलाओं निकालेंगे सब आतिच लए जाएंगे आपके फिर आप पुरुष को एड करोगे फिर महिलाओं को एड करोगे और उसमें जो रेशो आपका बन सकता है वो रेशो आपका अंसर आएगा तो इस परक्रिया में को काफी बड़ा पड़ेगा पांच से दस मिनिट आपको लग सकते हैं यदि कैलकुलेशन में थोड़ी भी गलती होगी तो अंसर आपका गलत हो जाएगा तो वो तरीक आपका अपका अपलाई नहीं करना है कुछ बच्ची क्या कर देते हैं कि वो पुरुषों को यहाँ पर जोड़ देते हैं या महिलाओं को जोड़ देते हैं इस रेशो को पहले आपका नंबर में चेंज करना पड़ेगा तो पुरुषों की संख्या आएगी महिलाओं के संख्या आएगी तो उस अलग-अलग संख्या के अधार पर तब आपका यहाँ पर रेशो बनेगा तो हम जो method apply करेंगे वही method जो कि हमने लेखा विभाग में महिलाओं की संख्या निकालने के लिए किया था उस तरह से करेंगे कि जो IT विभाग के अंदर आपके 26% करमचारी दिये हुए है तो उनको हम पूरुष और महिलाओं में डिवाइड कर देंगे कैसे कैसे डिवाइड करेंगे देखिएगा IT विभाग के अंदर आपके चार में से जो एक है आपका वो आपका पूरुष है वो चार में से तीन आपकी महिलाए है आपको पता है कि जितने भी आपके यहाँ पर पूरुषों के प्रतीशत आते जाएंगे उनको लिख लेंगे फिर महिलाओं के जो प्रतीशत आते आ जाएंगे उनको लिख लेंगे और उनका जो total होता है वो हमेशा आपका 100% होगा क्योंकि ये जो आपके प्रतीशत हैं 26 से लेकर 15 तक ये total कितने हैं आपके 100% है और वो 100% के आपका 4600 है तो जब इन अलग-अलग प्रतीशत को हम पूरुष और महिलाओं में डिवाइड कर रहे हैं तो पूरुषों का जो total प्रतीशत आएगा महिलाओं का जो total प्रतीशत आएगा उसका भी जोड कितना होगा आपका 100% ही होगा तो इससे हमें क्या पता लगा कि हमें अलग-अलग पूरुष को निकालें फिर अलग-अलग महिलाओं को निकालें ये आपका कारीय क्या हो जएगा बड़ा हो जाएगा, इससे अच्छा हम क्या है, हम केवल क्या करेंगे, एक Part निकाल लेते हैं, तो एक Part का जो Total आएगा आपका, जैसे महिलाओं हमने निकाली महिलाओं का Total प्रतिशत आपका आगया, उस Total प्रतिशत को 100 में से मैनस कर देंगे तो आपको क्या जाएगा? पूरुष का प्रतिशत आ जाएगा. और आपको देखे कि जिसमें आपके छोटे छोटे नंबर है, वो वला पार्ट हम ले लेंगे तो महिलाओं में आपके एक की संख्या अधिक बार है, तो महिलाओं का प्रतिशत निकाल लेते हैं. आपका चार चिक 24 आएगा बचया आपके दो तो चार पंजे 20 तो 6.5 आया मतलब 6.5 आपका क्या है यह एक भाग हुआ जब उसको तीन से multiply करते हैं कितना हो जाएगा आपका 19.5 कि तीन चिक अठारा अठारा यह आपके होगे तीन को 0.5 से multiply करेंगे तो डेड़ हो जाएगा अठारा में डेड़ अजब एड़ करते हैं तो आपका कितना जगा 19.5 तो एक निकाली हमने अर्थात क्या हुआ कि ITV भागे के अंदर जो टोटल आपके करमचारी थे वे कितने थे 26 परसेंट थे उस 26 परसेंट में 19.5 तो अगर बराबर बराबर भागों में डिवाइड करेंगे तो क्या होजेगा? 11 परतिशत यह हो जाएगा 11 परतिशत यह हो जाएगा तो महिलाएं कितनी होगी आपकी? 11 परसेंट 11 यह लिख दिया उसके पर चाहता आपका क्रेवी भाग आया क्रेवी भाग में देखेंगे क्रेवी भाग में महिलाओं की संख्या 6 में से 1 है पूरुषों की संख्या 6 में से 5 है और टोटल आपके जो क्रेवी भाग में करमचारी है वे आपके 18% है उसी तरह से निकाल लेंगे कि 6 में से एक आपकी है महिला तो 18 में से कितनी बनेगी तो 6-18 तीन परतिशत बनगी तो कहेंगे क्रेवी भाग में तीन परतिशत महिलाएं है बाकी जो बचेंगे वे आपके पूरुष हो जाएगे ऐसे HR में कर लेंगे HR में टोटल जो करमचारी का परतिशत है वो आपका 11 परतिशत है उस 11 को भी आधा-धा भाग में बाट देंगे अब तो HR में आपका हो जाएगा 5.5 हो गया आपका उसके पर शाथ आपका आपका आगया लेखा भी भाग लेखा का देख लेते हैं लेखा में आपका क्या है चार में से एक महिला है आपकी चार में से एक महिला है तो टोटल आपके लेखा भी भाग में कितनी करमचारी को परतिशत आठ है तो multiply आठ कर दें उत्पादन में से तीन और दो पांच हैं तो पांच में से आपके दो महिलाएं हैं और टोटल आपके उत्पादन विभाग में कितने हैं 15 हैं तो 15 से मल्टिप्लाई कर दिया तो वही 5, 3, 15 और 3, 2, 6 हैं तो कहेंगे उत्पादन विभाग में महिलाओं का प्रतीशत कितना है 6 है अब देखिए अलग अलग विभागों में हमने महिलाओं का प्रतीशत निकाल लिया इसको आप एड़ कर सकते हैं जिसे साड़े उननीस और आधा बीस हो गए बीस और पांच पचीस पचीस और तीन अठाइस अठाइस एक उनतीस उनतीस और तीस और तालिस दो एक तालिस और छे संतालिस तो कहेंगे संतालिस परतीशत जो हैं आपकी वे टोटल महिलाएं और हमें पहले ही बताया था कि जो टोटल आपका बनता है वो हंड़र परसेंट बनेगा अश्क्या अभी प्राय क्या हुआ हुआ इस 47 परसेंट से अत्रिक्त जो आपका पूरुष हो गया तो अब अब आप देख्यों 53% आपका पूरुष्य है 47 परसेंट आपकी महिलाएं अब कोई वेक्ति कि अगर यहां तक आके है कि वे पहले 46 पर का 53 परसेंट निकालता है फिर 46 ऑनडर का 47 परसेंट निकालता है फिर उसको आपस में काटता है, इस काटने के बाद वो अंसर को निकालता है, तो वो भी आपकी बुद्धिमत्ता नहीं है, क्यों बुद्धिमत्ता नहीं है आप देखेगा, अब माली जी आप 4600 का, आप 53% निकालते हैं, तो 4600 गुना में 53 divided by 100 हो गया, फिर बटे में आपने उसी का 47% निकाला 4600 मल्टिप्लाइ में 47 divided by 100, आपको पता है कि 4600, 4600 आपके कटी जाएंगे, तो भी क्या बचा आपका 53%, 47% तो उससे हम क्या करें कि 4600 का 53 निकालने के बज़ाएं, यह जो percentage आपका दिया हुआ, 53 इसी को हम रेशो के लिए यूज करेंगे और यह जो आपको 47 महिलाओं को दिया है, इसी को हम रेशो के लिए यूज करेंगे तो रेशो क्या बन जाएगा, प्रतीशत से प्रतीशत आपका कट जाएगा, वो रेशो बनेगा आपका 53, रेशो 47, कि जो टोटल वाले questions आते हैं तो जो आपके यहां पर पार्ट दिया रहता कुल उस कुल को ही आपको रेशो में divide कर दो तो उसको रेशो में divide क्या तो अलग लग आपकी महिलाएं फिवी पढ़न जुभा की महिलाएं क्रेव भाग का ऐसे अलग लग आपके महिलाओं का प्रतीशत आ गया उसको आप add कर देंगे तो उससे कुल महिलाओं का प्रतीशत आ गया अगर आप से कोई question यह पूछता है कि सभी वी भागों में मिलाकर कुल महिलाएं कितनी है तो अब क्या करेंगे सीधा 4600 का 47% निकाल देंगे आपका अंसर आ जाएगा यह पूछे कि सभी वी भागों में मिलाकर कुल आपके पूरुषों की संख्या कितनी है तो 100 वैसे 47 हटाने के बाद 53% आपके पूरुष थे तो 4600 का 53% निकाल देंगे यह आपसे पूछा कि सभी भी भागों में मिलाकर पूरुष और महिलाओं की संख्या में अंतर कितना है बिल्कुल सिंपल है आपको की 53% पूरुष है आपके 47% आपकी महिलाए है दोनों के बीच में कितने प्रतिशत का अंतर है च्छे प्रतिशत अद्तो 4600 का 6% निकाल द सिधा सिधा आपको पता लग रहा है अकी पूरुष है वो महिलाओं की पृतिशत 6 पृतिशत जाना है तो आप देखेंगे कि इस वाले कोलम को बनाने के बाद में बहुत सारे कोश्चन्स आपके हैं जो सरलता से हो सकते हैं जिनको यदि हम पारंपरिक तरीके से जैसे हम करते आए हैं, उस तरह से करने में काफी बड़ा पड़ सकता है। अब देखेगा आपका अंसर, जो हमने निकाला, 53, रेशो 47, ये थर्ड आपका अंसर आगया। येकी सीम्पल आपका, स्पश्ट हो गया, अब आगे देखेगा। अगला कोश्शन आपका आता है, कि इस संग्ठन में करम चारियों की कुल संख्या में, क्राय विभाग की महिलाओं की संख्या कितने परतीशत है। तो क्रेवी भाग थी आपकी, क्रेवी भाग में टोटल करमचारी आपकी कितने थे, 18 थे, उस क्रेवी भाग में आपको महिलाओं की संख्या का प्रतीशत बताना है, तो वही सेम जो पार्ट आपने किया था, उसी पार्ट के निस्वार करेंगे, वह मैंने अभी हटा दिया, अगर आप उसको रखी तो अब तरुम देख के अंसर बता सकते थे, महिलाओं कितनी बनेगी, वही था, कि टोटल जो 6 थे आपके, उस 6 में से 5 आपके पूरुष थे, और उस 6 में से 1 आपकी महिला थी, और अगर टोटल 18 को इसी रेशो में लिवाइड करेंगे, तो multiply 18 कर द करमचारियों का क्रावी भाग में महिलाओं कितना परतीशा था, तो महिलाओं कितनी आपके 3 परतीशा, सीधा सीधा अंसर आया, 2 से 3 सेकिंड आपके लगते हैं, और आपको पता है कि पिछले कोशन के लिए, हमने अबने सब का अलग-लग परतीशा डिवैड किया था, तो इसको तो आपको निकालने की जरूरती नहीं थी, पीछे जो आपने तीन लिखा था, उसी तीन को देख के आपको अंसर बता देना था, यह सिंपल हो गए आपका, अगला कोश्चन देखिएगा, लाष्ट कोश्चन आपका है, यह तीन प्रतिषाठा आपका लिखा हूँ है, कोश्चन आप सासा देख पने, तो यह आपका उत्पादन विभाग है, और वीपनन विभाग में पूरुष तो यह आपका उत्पादन विभाग हो गया वोडिफिकर छोटी कर लेते हैं question आप सासा देख परें तो यह आपका उत्पादन विभाग है तो उसी तरह से निकालेंगे हाँ पर भी उत्पादन विभाग में पहले पूरुष निकाल लेंगे पूरुष कितने है उत्पादन विभाग में पूरुष का वज़िक क्या था कि पांच में यह तीन और दो पांच है तो पांच में से तीन भाग आपके पूरुश हैं तो 15 में से कितने हो जाएंगे multiply 15 कर दिया आपने तो 5 तीय 15, 3 तीय 9 तो 9 परतिशत आपके क्या होगे पूरुश हो गए ऐसी कुसरा भी भाग था आपका विपणनी भी भाग था तो विपणनी भाग में कितने हैं आपके 22 थे तो 22 में से 11 आपके पूरुश हो जाएंगे 11 आपके महिलाएं हो जाएंगी तो यह आपके 11 हो गए अब इनको आप पूरा 46 का 9 परतिशत निकाल लो 46 का 11 परतिशत निकाल लो फिर उनका प्रेशो बनाओगे तब भी वही से माना है अभी पहले मैंने बताए तो अब क्या करो? वो 46 का यूज न करकि आप इन संख्यो को वैसे ही रखो अककी 9 भाग ये है और 11 भाग ये है अब क्योशन देखेगे आपका क्योशन क्या था? कोशन ये था आपका अक्की उत्पादनविभाग और विपणनविभाग उत्पादन विभाग पहले था उत्पादन विभाग में कितने थे, 9 थे और विपर्णन विभाग में 11 थे तो 9 रेशो 11, तो देखेंगे आप तो कि 11 रेशो 9 भी दिया हुआ है लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जिस चीज को पहले उच्चारीत कर रहे हैं उसको आपको पह समय से 11 प्रतिशत आपके पूरूश थे तो अनुपात आपका बनता है 9 अनुपात 11 अब इस तरह समझने के बाद आपको जो फोकस आपका क्या बना कि जहां पर भी आपकी इस तरह के प्रतिशत को रेशो में डिवाइड किया रहता है तो आप देखेंगे कि जो मूल नंबर आपका इस मूल नंबर का बहुत कहीं कहीं यूज होगा आपका अधिकांश जो कोशन होते हैं आपके वे कोशन यहीं से सोल हो जाते हैं इस नंबर का यूज वहीं पर होगा जहां पर आपसे संख्या पूछी गई होगी कि करम चाले की संख्या कितनी है यदि रेशो पूछ है आपका या आपसे पूछा कि वह से कितना अधिक इत्यादी है तो आपको नंबर का कम से कम यूज होता है उसके अंदर आप इसी प्रतीशत को अनुपात में डिवाइड करके अंसर्स निकाल सकते हैं उसका पार्ट कम रहेगा अब इससे किसी भी तरह के कुश्चन कर सकते ह हैं यहाँ पर कि जो महिलाएं हैं आएटी विभाग की महिलाएं क्रै विभाग की महिलाओं से कितना परतिशत अधिक हैं तो अब आपको क्या है अभी से और इस चैलिसों को यूज नीकर आपको 27 को ही आपके डिवैड करना है तो आफिक कि अएथा आपको ऑननिव Πक्र कंर आगया, तो को स्ट विफायव को थे, तो पूछे क्रेविभाक की महिलाएं, Youth P. 3 में ते विफायव स्ट अब इसको सोकारांrajऌों पड़ेगा इस सारे आपको करने पड़ेंगे चेलिश सो का 26 प्रतीशत निकालो फिर अलगलग पूरुष महिला निकालो फिर उनका प्रतीशत निकालो ऐसी इसका निकालो फिर उसको आप देखोगे कि वो इससे कितना प्रतीशत अधीक है तो वो सा पार्ट आपको नहीं करन को साड़े साथ एड़ किया आपने और आपने चाले सो का साड़े साथ प्रतिश्यत निकाल दिया और उसको कैसे निकालते यह भी देख लीजिए आपका दौरस बताता हूं को जैसे question मैंने यह पूछा था कि लेखावी भाग और HRV भाग में महिलाओं के कुल संख्या कितनी है तो पहला क्या करना है HRV भाग में महिलाओं का प्रतिशत निकालना है तो HRV भाग में total आपके कितने थे करमचारी 11 प्रतिशत थे उसको बरावर बरावर भागों में जब बाटेंगे तो क्या हैगा साड़े 5 आपके पुरूश हो जाएंगे वो साड़े 5 आपकी महिलाओं हो जाएंगी हम यह तो महिलाओं पे ध्यान देना है तो साड़े 5 प्रतिशत हो गए फिर लेखावी भाग में गए गए लेखावी भाग मापके महिलाएं कितनी बनती हैं, यह तीन एक चार था, तो चार में से तीन आपके पुरूशन, चार में से एक आपकी महिलाएं हैं, आठ को अगर डिवाइड करेंगे तो वही हो जाएगा, इसको सिंपल करने यह तरीका क्या होता है, इन दोनों को एड करना चार, और उनमें से एक आपका है महिला, और यह जो आपका टोटल था, इस टोटल को यहाँ पर मिल्टिप्लाई कर देना, तो चार दोनी आठ, और मेंटली करने के लिए हम क्या कर देते हैं इसको, हम लिखते नहीं हैं, इसको एड किया तीन एक चार, चार से इसको जो तरीका में लिख के करते हैं, उसको मेंटली कर लेते हैं, तो दो आपकी महिलाएं परतीशत आ गई, आपकी लेखा भी भाग में, तो लेखा और एचार भी भाग में कुल महिलाओं का परतीशत कितना आ आपका, साड़े साथ, अब आपको संख्या बतानी है, कि करमचार हैं, तो 7 से मल्टिप्लाई कर देंगे, 7 को 4 से किया, 7, Sophia 28 मत्ँधा 280, 7 को 6 से किया 42, 281 और 42 कितनी हो गया आपके? 32, तो साथ परतीशत 322 आपको आपको आद्ह परतीशत निकालना है, अब आपको पता है कि 60 है, एक 60 है तो आद्ह परतीशत कितना हो जगा? 2013 हो जाएगा, तो आप तीज़ एड़ कर दीजिए आप तीज़ एड़ करेंगे आपको कितना आज़ेगा तीन चार पांच की 345 की है चार विभाग और लेखा विभाग में दोनों की मिलाकर महिलाओं की कुल संख्या कितनी 345 है अब आपसे ये पूछें ये कुशन अलग तरह से कैसे है 18 अचार परतीशत है उस में एंचे पूरुष कितने पूरुष ऑनरा, तो पंदरा परतीशत ये पूरुष बने और ह्विभाग में आपने देखा था कि अचार विभाग में महिलाओं के पूरुष ना साड़े 5 है तो को आपका को कितनी तो कोशन में क्या पूछा था कि क्रै विभाग के जो पूरुषों की संख्या है वो HR विभाग के महिलाओं की संख्या से कितना दीख है तो एक क्रै विभाग के जो पूरुषों की संख्या का प्रतीशत 15 प्रतीशत आया 4 भाग की महिलाँ का संख्या का प्रतिश्थ, 5.5 प्रतिश्थ आया आपको देखना है कि यह जो 15 प्रतिश्थ है पूरुष यह इससे कितना ज़ाधा है तो आपका 6.5 प्रतिश्यत आ गया अब आपको क्या करना है अकी जो 400 थे उस 400 को 9% निकाल दो आपका अंसर आजएगा तो 9% निकालने का भी तरीका क्या है? पहले आप 10% निकालो, तो 10% कितना है आपका? 460 है, फिर आधा परतीशत निकालो, आपको पता है कि 40 आपका 1% है तो आधा कितना? जो 23, तो 23 इस पर समाइनस कर दो, तो आपका साड़े 9 आजएगा, दसमतीन साथ, पार्चमत उगए 3, तो 437 जो है आपके ये कहेंगे, क्रैव विभागे के जो पुरूश है, वो एचार विभाग की महिलाओं से, उनकी संख्या कितनी अधीक है? 437 अधीक है. तो इसी प्रकार से आप इन चीज़ों को मैलिप्लेट कर सकते हैं, जो की अन्यत तरीके से करने में काफी बड़ा पड़ता है. तो आज की फिगर में यतना ही रखते हैं, अगली फिगर के बारे में किस-किस प्रकार से सिध्धानतों को देखना है, उसको मगले प्रियास कर करेंगे, ओम शंग।